नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nitish cabinet की बैठक में 23 एजेंडों पर लगी मुहर। क्लाइमेट समिट सीओपी 28 UAE में बिहार के जल जीवन हरियाली अभियान की हुई प्रशंसा। Gaya-Bodhgaya में इस दिन से शुरू होने जा रहा helicopter से Aerial view. BPSC ने photo और subject में सुधार करने का दिया एक और मौका। cricketer Mukesh Kumar की reception party में DM और SP ने दंपति को दी शुभकामनाएं। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Nitish cabinet की बैठक में 23 एजेंडों पर लगी मुहर। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार के स्वस्थ होने के बाद आज मुख्य सचिवालय स्थित कैबिनेट कक्ष में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई, जिसमें कुल 23 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है, जिसके अंतर्गत बिहार में अब इलेक्ट्रिक वाहन और इलेक्ट्रिक वाहनों के चार्जिंग स्टेशन के लिए नीति बनेगी। वहीं इसके अलावा बिहार के छह प्रमुख नगर पटना, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, दरभंगा और पूर्णिया के लिए 400 बसों की स्वीकृति आवासन एवं शहरी किराए मंत्रालय द्वारा दी गई है। सरकार के सभी विभाग, बोर्ड, निगम तथा अन्य कार्यालयों में इस्तेमाल की जा रही सरकारी गाड़ी जो 15 वर्ष पुराने हैं, उन्हें निबंधित यान स्क्रैपिंग के माध्यम से स्क्रैपिंग प्रक्रिया की स्वीकृति दी गई है। बिहार जिला परिषद नियमावली 2023 की स्वीकृति के संबंध में माननीय उच्च न्यायालय पटना की स्थापना में IT संवर्ग में विभिन्न कोटि के इक्यासी पदों के सृजन के संबंध में स्वीकृति दी गई है। इसके साथ ही इस बैठक में कई अन्य महत्वपूर्ण एजेंडों पर भी मुहर लगाई गई। क्लाइमेट समिट सीओपी 28 UAE में बिहार के जल जीवन हरियाली अभियान की हुई प्रशंसा। बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि दुबई के क्लाइमेट समिट सीओपी 28 UAE में बिहार के जल जीवन हरियाली अभियान के वैश्विक प्रशंसा हुई है। बता दें कि इस पोस्ट में दी गई जानकारी के अनुसार बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार के कुशल नेतृत्व में जल जीवन हरियाली अभियान के अंतर्गत जलवायु संकट प्रबंधन के क्षेत्र में बिहार रोल मॉडल बना है। वहीं बिहार का हरित आवरण नौ प्रतिशत से बढ़कर लगभग पंद्रह प्रतिशत हो गया है। वहीं राज्य सरकार ने हरित आवरण बढ़ाने का लक्ष्य सत्रह प्रतिशत रखा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में हरित आवरण को बढ़ाने के लिए वर्ष 2019 में जल जीवन हरियाली अभियान का शुभारंभ किया गया था। मंत्री जमा खान की एस्कॉर्ट गाड़ी का हुआ एक्सीडेंट, एक सिपाही की मौत, चार घायल। बीती देर रात बिहार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान की एस्कॉर्ट गाड़ी रोहतास के परसथुआ थाना इलाके में अनियंत्रित होकर हादसे का शिकार हो गई, जिसमें ड्राइवर जमालुद्दीन खान की मौत हो गई, जबकि अन्य चार पुलिसकर्मी घायल हो गए। बता दें कि इन चार घायल पुलिसकर्मियों में दो महिला पुलिसकर्मी भी शामिल है, जिनका इलाज फिलहाल सासाराम के सदर अस्पताल में किया जा रहा। बता दें कि इस घटना को लेकर मिली जानकारी के अनुसार मंत्री जमा खान कैमूर में अपने गृह क्षेत्र चैनपुर का दौरा करने आए थे और पटना लौट रहे थे। इस दौरान पुलिस एस्कॉर्ट जीप मंत्री की तेज रफ्तार एसयूवी से टक्कर लेने की कोशिश कर रही थी, तभी संतुलन बिगड़ा और गाड़ी पलट गई। वहीं इस दुर्घटना के पीछे का कारण की जांच के लिए सासाराम के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है।
पंचायतों की 1675 सीटों पर इस दिन होगा मतगणना। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में Panchayat उपचुनाव को लेकर तारीखों का ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत नामांकन दाखिल की प्रक्रिया 9 दिसंबर से 15 दिसंबर तक की जाएगी। वहीं 16 से 18 दिसंबर को नामांकन पत्रों की जांच होगी। इसके बाद फिर 20 दिसंबर नामांकन पत्र वापस करने की अंतिम तिथि होगी और फिर 28 दिसंबर को मतदान होगा। 30 दिसंबर को सुबह आठ बजे से संबंधित प्रखंड मुख्यालय में मतगणना होगी। बता दें कि राज्य भर में कुल एक पदों के लिए उपचुनाव होंगे। गौरतलब है कि बिहार में 2021 में Panchayat चुनाव आयोजित किया गया था, लेकिन पंच के कई पद खाली रह गए थे, जिसके बाद पंच समेत अन्य रिक्त पदों के लिए वर्ष 2022 में भी उपचुनाव कराया गया था। cricketer Mukesh Kumar की reception party में DM और SP ने दंपति को दी शुभकामनाएं। बीते दिन भारतीय टीम के तेज गेंदबाज Mukesh Kumar की reception party रही, जो कि उनके पैतृक गांव काकड़कुंड में आयोजित किया गया। इस reception party में DM नवल किशोर चौधरी और स्वर्ण प्रभात के द्वारा दंपति को शुभकामनाएं दी गई। बता दें कि reception party की शुरुआत रात आठ बजे से हुई, जिसमें कई लोग पहुंचे। हालांकि ऐसी खबर थी कि इस reception party में कई सेलिब्रिटी भी आएंगे, लेकिन वो आ नहीं सके। वहीं इस दौरान सभी लोगों के द्वारा cricketer Mukesh Kumar और उनकी पत्नी दिव्या सिंह को वैवाहिक जीवन की शुभकामनाएं दी गई। इस दौरान Mukesh Kumar के द्वारा कहा गया कि मुझे काफी खुशी मिली है क्योंकि मैं इसी गांव में जन्म लिया हूं, मेरा बचपन बीता है और यहीं खेला हूं। मालूम हो कि Mukesh Kumar की शादी बीते 28 नवंबर को संपन्न हुई थी। Gaya-Bodhgaya में इस दिन से शुरू होने जा रहा helicopter से Aerial view. आगामी 10 दिसंबर से गया व बोधगया में महाबोधि एविएशन helicopter सर्विस द्वारा Aerial view की शुरुआत की जाने वाली है, जो कि आम नागरिकों के साथ साथ देश विदेश से आने वाले पर्यटकों के लिए भी उपलब्ध होगी। इस संबंध में एविएशन के पदाधिकारियों के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह सेवा गया एयरपोर्ट से हर दिन सुबह 10 से शाम 5 बजे तक दी जाएगी। इस सेवा के तहत पहले चरण में गया व बोधगया स्थित प्रेतशिला, विष्णुपद मंदिर, रामशिला, ढुंगेश्वरी व बोधगया की हवाई यात्रा कराई जाएगी। इसके लिए प्रारंभिक रूप से सात हजार से छह हजार रुपए का किराया रखा गया है। इसके साथ ही गया से राजगीर, कुशीनगर, सारनाथ की हवाई यात्रा की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। BPSC ने photo और subject में सुधार करने का दिया एक और मौका। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बिहार में शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण की परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की प्रक्रिया बीते 2 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। वहीं इसके लिए परीक्षा का आयोजन 7 दिसंबर से 15 दिसंबर तक आयोजित किया जाने वाला है। ऐसे में कई अभ्यर्थियों के द्वारा आयोग को यह जानकारी दी गई है कि एडमिट कार्ड में कुछ जानकारी गलत दिखाई जा रही, जिसको देखते हुए आयोग की ओर से एक अहम नोटिस जारी कर यह जानकारी दी गई है कि वैसे अभ्यर्थी जिनका एडमिट कार्ड में photo गलत दिख रहा, वे दोबारा से आज यानी कि 5 दिसंबर से 6 दिसंबर तक अपना photo अपलोड कर सकते हैं। 6 तारीख के बाद किसी तरह का कोई अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा।
Bihar cadre के आठ trainee IPS ऑफिसर को बनाया गया सहायक SP. Bihar cadre के आठ trainee IPS अधिकारियों, जो 2021 बैच के अधिकारी है, जिन्हें राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद के प्रथम चरण का प्रशिक्षण हासिल करने के बाद 30 सप्ताह के लिए बिहार भेजा गया है, उन्हें सहायक SP बनाया गया है और उन्हें जिला व्यवहारिक प्रशिक्षण के लिए बिहार पुलिस अकादमी राजगीर भेजा गया है। बता दें कि इन सभी सहायक पुलिस अधीक्षक को जिला भी अलॉट कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत मोहिबुल्लाह अंसारी को सारण जिला दिया गया है। तो वहीं इसके अलावा कोटा किरण कुमार को मुजफ्फरपुर, भावड़े दीक्षा अरुण को पटना, शैलेंद्र सिंह को मुंगेर, अतुलेश झा को पूर्णिया, अभिनव को भागलपुर, दिव्यांजलि जायसवाल को नालंदा और शिवम धाकड़ को गया जिला अलॉट किया गया है। राज्य के चार सौ उनतालीस माध्यमिक स्कूलों की मान्यता निलंबित। बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बोर्ड बैठक में राज्य के चार सौ उनतालीस माध्यमिक और सात उच्च माध्यमिक स्कूलों की मान्यता को निलंबित कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि इन स्कूलों की मान्यता को इसलिए रद्द किया गया है क्योंकि इनके द्वारा निर्धारित मापदंड को पूरा नहीं किया गया है, जो कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों के द्वारा किए गए जांच से सामने आया है। बोर्ड अध्यक्ष के द्वारा कहा गया कि इन स्कूलों को सुधार का एक और मौका दिया जाएगा। ऐसे में अगर निर्धारित तिथि के अंतर्गत इन स्कूलों के द्वारा सुधार नहीं किया जाता है तो इनकी मान्यता फिर से रद्द कर दी जाएगी। मालूम हो कि इससे पहले बोर्ड के द्वारा एक सौ अठहत्तर माध्यमिक और तीन उच्च माध्यमिक स्कूलों को निलंबित किया गया था। ऐसे में इन स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों को पास के स्कूलों से टैग किया जाएगा। Digha से Collectorate तक बनेंगे पार्क, मिलेंगी ये सुविधाएँ। बिहार की राजधानी पटना के Digha और Collectorate के बीच राज्य का सबसे लंबा पार्क सात दशमलव पाँच किलोमीटर इलाके में करीब नौ सौ अड़तीस करोड़ रुपए की लागत से निर्माण किया जाएगा। बता दें कि इस पार्क के निर्माण ढाई से तीन साल में पूरा कर लिए जाएंगे। मालूम हो कि यह जेपी गंगापथ और अशोक राजपथ के बीच का इलाका है। वहीं इस पार्क में लोगों को कई तरह की सुविधाएं मिलेंगी, जिनमें उद्यान, water bodies, musical fountain, open gym, jogging track, children park, multi storey parking, restaurant, cafeteria, mall, cycling track, senior citizen park, cultural और रिक्रिएशनल सेंटर, छठ महापर्व और बोटिंग के लिए तालाब आदि शामिल होंगे। वहीं इसके अलावा इस पार्क में सौ तरह के अलग अलग किस्म की घास लगाई जाएगी, फलदार वृक्ष, विभिन्न तरह के फूल और सैकड़ों की संख्या में औषधीय पौधे भी लगाए जाएंगे। इस निर्माण कार्य को पूरा करने के लिए राज्य सरकार की ओर से एजेंसी चयन की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है और एजेंसी का चयन करने का लक्ष्य दस जनवरी तक रखा गया है। बता दें कि इस इलाके में ग्रीन कॉरिडोर के तौर पर विकसित करने की योजना है। Supaul से Patna तक चलेगी DEMU train, इन लोगों को मिलेगा फायदा। पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के महाप्रबंधक अनिल कुमार खंडेवाला के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि सात दिनों के अंदर Supaul से Patna के बीच DEMU train का परिचालन किया जाएगा। बता दें कि यह बात उन्होंने Supaul, सहरसा, सरायगढ़ व फारबिसगंज स्टेशन का निरीक्षण करने के दौरान कहा। दो माह के अंदर कोसी और सीमांचल को बड़ी सौगात मिलने वाली है। वहीं इस दौरान उन्होंने सरायगढ़ रेलवे स्टेशन पर मौजूद अधिकारियों को पंद्रह दिनों के अंदर मूलभूत सुविधाओं को पूरा करने का निर्देश दिया। Supaul से Patna के लिए रेल परिचालन सहित अन्य मांगों को लेकर Supaul व्यापार संघ के सदस्यों के द्वारा पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के रेल महाप्रबंधक को Supaul पहुंचने पर एक ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें बताया गया कि बिहार में Supaul एकमात्र ऐसा जिला है जहां से लंबी दूरी की ट्रेन तो क्या उसे अपने राज्य के राजधानी से भी नहीं जोड़ा गया है।
सुशील मोदी का इंडिया गठबंधन पर तीखा हमला। चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मिली हार पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा इंडिया गठबंधन पर तीखा हमला बोलते हुए कहा गया कि अगर इंडिया गठबंधन के सभी दल मिलकर चुनाव लड़ते तब भी परिणाम यही आता। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की नीति, नियत और गारंटी पर देश की जनता को भरोसा है। 2024 में प्रचंड बहुमत के साथ तीसरी बार मोदी सरकार तय है। अगर कांग्रेस इन चार राज्यों के चुनाव में इंडिया गठबंधन के अन्य दलों को साथ लेती तो परिणाम और भी खराब आते। जेडीयू ने मध्य प्रदेश में दस उम्मीदवार खड़े किए और अब उनकी सबकी जमानत जब्त कराकर रख दिया गया है। बिहार के बाहर उनकी हैसियत एक सीट की भी नहीं है। अट्ठाईस में से बारह राज्यों में अकेले बीजेपी की सरकार है। रोहिणी आचार्य ने लालू यादव को लेकर इमोशनल पोस्ट किया शेयर। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य के द्वारा अपने पिता को लेकर एक इमोशनल पोस्ट शेयर किया गया है, जिसमें लिखा गया है कि 5 दिसंबर 2022 का दिन मेरे लिए मुश्किलों से ज्यादा खुशियों का दिन था। आज पुनः 5 दिसंबर है। एक साल ऐसे बीता जैसे कल की ही बात हो। सदैव की भांति बीते पूरे साल भी परमपिता परमेश्वर से मेरी बस यही विनती रही कि जब तक मेरे इस नश्वर शरीर में प्राण रहे, मेरे पापा को मेरे सिर पर हाथ, उनका स्नेहिल आशीष व लाड रहे। आज के ही दिन 2022 को दिल में मेरे समुद्री लहरों के जैसे जज्बात थे, मगर इरादे चट्टानों के जैसे मजबूत। आखिर हो भी क्यों ना, मेरे पापा की जिंदगी से जुड़े सवाल जो तमाम थे उन्हें उसी स्वस्थ रूप में देखने की कामना थी जिस रूप में उन्हें बचपन से देखती आई थी। मेरे पापा का हंसता खिलखिलाता मुस्कुराता चेहरा, वो युग प्रवर्तक जिन्होंने लाखों करोड़ों लोगों को स्वाभिमान से जीवन जीने का हक और अधिकार दिलाया, सदियों से चली आ रही सामंती गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराया, जाति धर्म छुआछूत ऊंच नीच का भेद विद्वेष मिटाया, गाय चराने वालों, भैंस चराने वालों, बकरी चराने वालों, सुअर चराने वालों को पढ़ना लिखना सीखो जैसे नारों से प्रेरित कर जन जन में शिक्षा के अलग को जगाया। ऐसे महापुरुष के लिए एक किडनी तो क्या, अपनी सौ जिंदगियां न्यौछावर करने से पीछे नहीं हटती मैं। शिखर धवन आज मना रहे अपना अड़तीसवां जन्मदिन। आज यानी कि 5 दिसंबर को भारत के सलामी बल्लेबाज शिखर धवन के द्वारा अपना अड़तीसवां जन्मदिन मनाया जा रहा है। वहीं फैंस के द्वारा भी उन्हें शुभकामनाएं दी जा रही। बता दें कि शिखर धवन के करियर की शुरुआत खराब रही थी, लेकिन उन्होंने अपनी कोशिशें कामयाब cricketer में से एक बन गए। मालूम हो कि शिखर धवन को सभी गब्बर के नाम से भी जानते हैं, जो उन्हें रणजी ट्रॉफी के दौरान कोच विजय के द्वारा दिया गया था, क्योंकि वो फिल्म शोले के विलन गब्बर की नकल करते थे। बता दें कि इनकी गिनती बेस्ट ओपनर्स में की जाती है। शिखर धवन को साल 2010 में इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका मिला। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपने पहले वनडे मैच में धवन शून्य पर आउट हुए थे। इसके बाद साल 2012 में धवन को टी ट्वेंटी में डेब्यू करने का मौका मिला। टी ट्वेंटी के पहले मैच में भी धवन का बल्ला खामोश रहा, वह सिर्फ पांच रन बनाकर आउट हुए। साल 2013 में शिखर धवन ने अपने शानदार प्रदर्शन से खूब सुर्खियां बटोरी। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पांच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर है।
वहीं इसके साथ गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार बोर्ड की ओर से राज्य के कितने उच्च माध्यमिक स्कूलों की मान्यता को निलंबित कर दिया गया है? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी अस्सी, ऑप्शन सी चार सौ उनतालीस, ऑप्शन डी चार सौ पचास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सात। अगला सवाल, बिहार कैडर के आठ trainee IPS ऑफिसर जिन्हें सहायक SP बनाया गया है वह किस बैच के हैं? Option A 2018 batch, option B 2019 batch, option C 2020 batch, option D 2021 batch. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 2021 बैच। अगला सवाल, राज्य सरकार के द्वारा बिहार में हरित आवरण बढ़ाने का लक्ष्य कितना प्रतिशत रखा गया है? ऑप्शन ए 20 प्रतिशत, ऑप्शन बी 17 प्रतिशत, ऑप्शन सी 9 प्रतिशत, ऑप्शन डी 15 प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 17 प्रतिशत। अगला सवाल, शिखर धवन ने इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू कब किया था? Option A 2014, option B 2012, option C 2010, option D 2008। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 2010। अगला सवाल, पंचायतों की 1675 सीटों पर मतदान कब होगा? ऑप्शन ए 18 दिसंबर, ऑप्शन बी 20 दिसंबर, ऑप्शन सी 28 दिसंबर, ऑप्शन डी 30 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 28 दिसंबर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अभिनंदन सिंह, बिट्टू कुमार, सिकंदरा कुमार, मंटू कुमार, बाबूलाल मरांडी, धीरज कुमार, मोहम्मद असलम, नौशद राजा, मोहम्मद सकीर हुसैन, लक्ष्मी मेहता, सुशील कुमार मोदी, अनवर करीम खान, ऋषिकेश शाह, कुश कुमार यादव, प्रिया कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप बिहार के किस जिले के हैं और आपके जिले में प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूले। धन्यवाद।